Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, काफ़ी बार आप एक प्रॉब्लम फेस करते हैं कि आपकी जो फ़ोन की मेमोरी है वो काफ़ी बार फुल हो जाती है और आपसे कुछ ऑप्शंस मांगता है, कुछ आप बीच में से डाटा डिलीट करें। सो आप अगर सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो उसका सोल्यूशन आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप जाएंगे प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर से एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है फाइल्स गो। तो यहाँ से मैं सॉफ्टवेयर सर्च कर लेता हूँ, ऐप सर्च कर लेता हूँ फाइल्स गो। तो ये गूगल का सॉफ्टवेयर है, काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है, तो आप देख भी सकते हैं files by Google clean up space. तो यहाँ पर आप इसको इंस्टॉल करके ओपन करेंगे। तो मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, पहले तो जंक फाइल्स ने देखिए यहाँ पर कितनी स्पेस ले रखी है, एट, यहाँ पर एट एम बी थी पहले, अब देखिए three forty nine M B cover कर रखी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए मीमीज़ ने फोर पॉइंट फाइव सिक्स और जो आप डुप्लीकेट फाइल्स, ये देखिए डुप्लीकेट फाइल्स ने भी यहाँ काफ़ी स्पेस ले रखी है। तो उसके बाद हम जाएं वीडियो ऑर्डर मीडिया में, तो यहाँ सिक्स थर्टी है। व्हाट्सअप बिजनेस मीडिया में देखिए one point four two G B की स्पेस है। और व्हाट्सअप बिजनेस वीडियोस में से देखिए टू फोर्टी फोर एम बी का है। वीडियो ऑर्डर वीडियोस में देखिए वन ट्वेंटी नाइन, और जो मैं ऐप यूज़ नहीं करता उसने देखिए कम से कम एक जी बी की स्पेस ले रखी है। और जो फाइल्स डाउनलोड कर रखी हैं यहाँ पर इतनी स्पेस है। ज़रूरी नहीं कि आपने जो फाइल डाउनलोड की है, आप मेनली क्या होता है, आप कोई भी फाइल डाउनलोड करते हैं रीड करके छोड़ देते हैं। अगर आप चाहें कि फाइल्स को डिलीट करना तो देखिए कैसे करेंगे, सिलेक्ट एंड फ्री सोन पे क्लिक करेंगे, कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। जो भी आप फाइल को डिलीट करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करिए और नीचे देखिए डिलीट ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं बैक आ रहा हूँ। लार्ज फाइल्स देखिए, यहाँ लार्ज फाइल्स भी काफ़ी है। नियर अबाउट इन फाइल्स ने मेरी फ़ोन की फाइव जी बी अप्रॉक्सीमेटली स्पेस ले रखी है। तो एक तो ये मेथड है, डायरेक्टली आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए। तो मैं एक आपको डिलीट करके बता देता हूँ। ये देखिए, फर्स्ट मैं आपको जंक फाइल्स डिलीट करके बता देता हूँ। कंफर्म एंड फ्री अप पे क्लिक करिए, क्लियर करिए। सो क्लियर करने से कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और आपका देखिए यहाँ पर जितने एम बी वहाँ पर शो कर रहा था पूरा आपका जो जंक फाइल्स हैं इरेज हो जाएंगी, आपके जो फ़ोन है उसमें से डिलीट हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए ये फाइल्स डिलीट हो गया, more space for more videos यहाँ इतना इंक्रीज़ हो गया। तो ऐसे ही आप बाकी प्रोसेस कर सकते हैं। देखिए ऊपर से ऑटोमेटिक ऑप्शन गायब हो गया। एक तो मेथड ये था। दूसरा आप नीचे देखिए ब्राउज़ का ऑप्शन आ रहा है, ब्राउज़ में से जाके यहाँ कैटेगरीज हैं, डाउनलोड में से आप कुछ डिलीट करना चाहें, images, videos, audio, documents, other यहाँ कोई ऐप्स हैं, आप डायरेक्टली भी यहाँ से कर सकते हैं। एक मेथड ऑफ फ्रेंड्स ये था, काफ़ी अच्छा ऐप है, मैंने यूज़ किया है काफ़ी बार और इसको आप भी यूज़ करिए। फर्स्ट मेथड ये था। दूसरा मेथड कौन सा है, आप अपने फ़ोन के फाइल्स मैनेजर में जाएंगे।
तो फाइल मैनेजर में जाकर आप इसका जो फाइल मैनेजर है वो ओपन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी ज़्यादा आपके सॉफ्टवेयर्स जो इंस्टॉल्ड हैं वो यहाँ पर उनके फोल्डर्स हैं जो आप नहीं यूज़ करते हैं उस फोल्डर को यहाँ से डिलीट करके, बिकॉज डुप्लीकेट फोल्डर्स यहाँ बन जाते हैं, तो मैं उन फोल्डर्स को यहाँ डिलीट करके नीचे देखिए ऑप्शन आ रहा है डिलीट का, तो जो आप नहीं यूज़ करते उनको डिलीट कर दीजिए। एक चीज़ याद रखें, वही डिलीट करें जो आप यूज़ नहीं करते। तो मैंने उसको सेलेक्ट किया और डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। ये देखिए वो जो अनवांटेड फोल्डर्स थे डिलीट हो गए और आप टॉप पे यहाँ फ़ोन की मेमोरी देख सकते हैं कितनी फ्री हो गई है। नियर अबाउट जितना भी यहाँ सेवेंटी परसेंट यहाँ जो डाटा शो कर रहा है वो फिल्ड है, बाकी फ्री है। तो फ्रेंड्स ऐसे आप अपने फ़ोन की जो स्टोरेज है उसको आप कम कर सकते हैं। कम मीन टू से अगर आपकी अदर ऐप्स ने ली है तो बाय यूजिंग दिस ऐप जिसका मैंने आपको नाम बताया फाइल्स को, और दूसरा फाइल मैनेजर में जाकर भी आप सेट कर सकते हैं। और एक और चीज़, अगर आप फाइल मैनेजर में जाएंगे तो यहाँ पर आपका व्हाट्सअप आपको पता है काफ़ी ज़्यादा स्पेस लेता है, तो यहाँ पर आप व्हाट्सअप बिजनेस जैसे मैं यूज़ करता हूँ इसको ओपन करिए, डाटाबेस में जाइए, यहाँ भी देखिए ये यहाँ पर जो इसका बैकअप बनता रहता है आप इसको भी रेज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ मीडिया में जाकर देखिए यहाँ पर जो आपने डाटा सेंड किया है इसको ओपन करके आप देख सकते हैं कि कौन कौन सा डाटा है, सेंड है, डॉक्यूमेंट्स है, उसके बाद ऑन है, उसको आप सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसको करके देखिए। कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.